बैग्यम किया जाता है कियों किया जाता है तो हम लिदा एक तो आशिए फ़रेंग पॉंट्रहर, बहुत हाई होते हैं को हीट करोगे यो सम्तिंग औरेफ्रोक्स मेल्टिंग पॉइंट है इसका बॉयलिंग ौइंट है और 282 एकल स्टाइस होता है अगर आप시कर इतने वीक बडिगरी हीट करोगे तो इसका नेचर होता है डिकंपोज का ये डीकम्पोस हो जाएगा तो डीकमपोचन की बचने के लिए हम विकुम डिस्टलेशन का प्रिय各फ करते हैut अब विकुम डिस्टलेशन गतर से अपरेटस से वहता है उस से क्या प्रीरिंसपर है की बात करेंगे तो इस मोश्टली क्या होता है कि एन ऐसे Price और जिनका boiling point बहुत हाई होता है और उस boiling point पर वो decomposition हो जाता है उनका तो उसके लिए यूज मिलेते हैं vacuum distillation vacuum distillation में इसका apparatus बना दूँ आपको एक RB होता है और वी की उपर आपको simple distillation का apparatus है यहां आपके thermometer pocket लगे होती है thermometer pocket यह आपका RB इसके बाद में यहां पर condenser लगा होता है इसके बाद में आपका receiver के अंदर एक और लगा होता है यहां पर आपका vacuum pump जुड़ा होता है यह vacuum pump के द्वारा जुड़ा होता है अब vacuum pump के द्वारा आपको distillation distillation assembly वो की हो है सेम आपको second इसके अंदर जुड़ा गया है vacuum pump अब vacuum pump का रोल किया है यहां पर और vacuum pump यहां से आपकी heating हो रही है that is the heating यहां आप heat कर रहे है यहां thermometer में आप temperature देख रहे है temperature यहां से हो solution boil होगा boil होने के बाद में यहां पर water का आपने connection जोड़ दिया और उसके बाद में यह distill होके यहां पर आ रहा है साथ साथ में vacuum pump के द्वारा आप vacuum generate कर रहे हो अब vacuum pump के आउशक तर क्यों पड़ी इसको क्यों किया जाता है क्यों किया जाता है कि हमन बता दिया आपको क्योंकि कोई भी compound का अगर boiling point हाई होता है तो उसका decomposition हो जाता है decomposition से बचने के लिए आप vacuum distillation का यूजे मि लेते हैं अब mostly आप distillation का होता है कोई भी solution boil का होता है इसका mostly similar रूप से मैं बताऊं आपको कि जब atmosphere pressure atmosphere pressure अगर vapor pressure के equivalent हो जाता है that is the boiling point यह normal definition है boiling point का अगर आपका air atmosphere pressure अगर 1 ml Hg है और vapor pressure 1 में Hg के equivalent हो जाएगा तो वो solution boil on लग जाता है that is the boiling point अगर सपोज अपन नाइट्रो बेंजीन यह ऐसे compound होते है जिनका boiling point बहुत हाई होता है अगर उनका अगर आपका बोई करोगे 200 degree के आसपास जाके बोई होगे और वोड़ोंगे vacuum अगर जंडेट कर दिया आपने तो atmosphere pressure down हो जाएगा और atmosphere pressure down हो जाएगा suppose atmosphere pressure हो गया आपका 0.5 तो 0.5 पे अगर आपका vapor pressure 0.5 हो जाएगा जिस समय पर उस समय पर वो solution boil on लग जाएगा और boil on के बाद में cool down होने के बाद में डिस्टिर्ट कर सकते हैं उसको 200 degree addition degree की requirement नहीं है तो means conclusion क्या है अगर vacuum pump के द्वारा आप atmosphere pressure को down कर दोगे और boiling point क्या होता है atmosphere pressure जो होता है वो की vapor pressure के equivalent हो जाता है that is the boiling point अगर आप atmosphere pressure को down कर दोगे suppose vacuum pump के द्वारा हमने down कर दिया सको more point five atmosphere pressure कर दिया तो vapor pressure point five degree point five atmosphere आने में आपको suppose पचास डिगरी पे आता है तो आपका पचास डिगरी पे ही distillation हो जाएगा 200 degree की centigrade की आउश्टा नहीं होगी इसलिए हम vacuum distillation करते हैं और साथ साथ में decomposition से बचने के लिए दो दो इंपोर्टेंट चीज है vacuum distillation के अंदर पहला तो means है vacuum distillation तब करते हैं जब आपका कोई भी compound decompose उस temperature पर decompose हो रहा हो दूसरा vacuum लगाने के बाद में आपका atmosphere pressure जो होगा वो down हो जाएगा जिस समय पर atmosphere pressure vapor pressure के equivalent हो जाएगा that is the boiling point सबोच 50 डिगरी पर आपने vacuum pressure down कर दिया और 50 डिगरी पर सबोच 0.5 atmosphere pressure आता है तो आपको distillation 50 डिगरी centigrade पर हो जाएगा means तो यह बहुत important चीज है क्योंकि कई compounds होते हैं research section में या analytical section के अंदर जो की decompose हो जाता है high temperature पे तो उसके distillation के लिए आप vacuum distillation यूज में लेते हैं thank you like करें subscribe करें okay